केंद्री मंत्री एमपूर्फ से नाप्रमुक जनरल बीके सिंग डिटायर्ड ने कहा कि पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर अपने आप ही भारत में शामिल हो जाएगा इसके लिए आपको बस धोड़ा सा इंतजार करने की जरूरत है दरासल टाजिस्तान में एक कारेकरम के दोरान जब उनसे पूछा गया कि पीयोके में लोग भारत के साथ विले की मांग कर रहे हैं इस मुद्दे पर बीजेपी का क्या रुख है इस सवाल के जवाब में उन्होंने पीयोके के भारत में विले की बात कही है जनरल बीके सिंग बीजेपी की परिवरतन संकल प्यात्रा के सि प्रसिले में राजिस्थान पहुचे हुए हैं राजिस्थान के दोसा में प्रेस कॉंफरेंस में बीजेपी सांसत और पूर्फ सेना प्रमुक चेनरल वीके सिंग से पूछा गया कि पीयोके के शिया मुस्लिम भारत के साथ सीमा खोलने की बात कर रहे हैं इस पर आप क्या कहन चाहेंगे इस सवार में पूर्फ सेना प्रमुक ने कहा पीयोके का खुद बाखुद भारत में विले हो जाएगा आप बस थोड़ा सा इंतिजार करिए बता दे कि इस सान राजिस्थान में विधावसना सभाचुनाव भी होने हैं केंद्रिय मंत्री ने हालगी में भारत की अध्यक्षता में हुई Z20 शिखर सम्मेलन को लेकर भी पात कही उन्होंने कहा कि जिस तरहें से भारत में Z20 का सफल आयोजन हुआ है उसने वेश्विक मंच पर भारत की एक अलग पहचान बनाई है भारत ने दुनिया में अपना लोहा मनवाया है बीजेपी सांसद ने कहा क Z20 की तरह का आयोजन पहले नहीं हुआ था और किसी तेश ने ये सोचा भी नहीं होगा कि भारत ऐसे सम्मेलन का आयोजन कर सकता है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के नेतरत में भारत ने दुनिया में अपना लोहा मनवाया है